नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ मेरी चौबे। हनीट्रैप हनीट्रैप सुनने में तो काफी स्वीट सा नाम लगता है, लेकिन अगर इसकी वास्तविकता से आप जुड़ने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हनीट्रैप कितना कड़वा सच होता है। हनीट्रैप की वजह से कई लोगों की जिंदगी बर्बाद हो चुकी है और अभी भी कई ऐसे लोग हैं जो हनीट्रैप के शिकार होते आ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला फरीदाबाद से सामने आया है। चलिए आपको बताते हैं पहले हनीट्रैप क्या होता है और क्या है ये पूरा मामला, आखिर क्यों हनीट्रैप में लोगों को फंसाया जाता है, सब कुछ हमारे इस वीडियो के माध्यम से।
कहते हैं दोस्ती हम उम्र वाले से ही फपती है, वरना भारी पड़ सकती है। कुछ ऐसा ही मामला फरीदाबाद से सामने आया है। हुआ यूं कि 48 साल के एक व्यक्ति को 20 साल की युवती से दोस्ती करना भारी पड़ गया। युवती ने उन्हें न केवल हनीट्रैप में फंसाया बल्कि ब्लैकमेल करके 2 लाख रुपए भी वसूल लिए। मामला तब बिगड़ने लगा जब युवती की लालच और भी ज्यादा बढ़ने लगी। युवती ने पीड़ित के सामने एक फ्लैट और 1 करोड़ रुपए की मांग रख दी। इसके बाद उन्हें होश आया और तब जाकर पीड़ित ने इस मामले को पुलिस स्टेशन में फाइल करवाई, जिसके बाद से क्राइम ब्रांच की टीम ने आरोपी युवती को अरेस्ट कर लिया। पीड़ित ने बताया कि वो फायर ब्रिगेड में नौकरी करते हैं। पुलिस प्रवक्ता ने बताया कि जो युवती है, जो आरोपी युवती है, वो मूल रूप से आगरा की रहने वाली है। फरीदाबाद के एतामपुर में अभी रहती है। वो घरों में साफ सफाई का काम किया करती है। 2.5 साल पहले युवती की दोस्ती फायर ब्रिगेड के कर्मचारी से हुई थी। पुलिस ने बताया कि युवती को पता था कि पीड़ित सरकारी कर्मचारी है, इसलिए वो इनसे बड़ी रकम हड़प सकती है। महिला ने अपनी मर्जी के साथ ही शारीरिक संबंध बनाए। इस दौरान आपत्तिजनक फोटो भी खिंचवाए। इसके बाद निजी फोटो वायरल करने की धमकी देने लगी और बार-बार शारीरिक संबंध बनाने और पैसों की डिमांड करने लगी। पीड़ित ने बताया कि युवती ब्लैकमेल करके उससे करीब 2 लाख रुपए ले चुकी है। इसके अलावा एक इसके अलावा एक फ्लैट अपने नाम करने की मांग भी कर रही है। बाद में उनसे 1 करोड़ रुपए की भी मांग करनी शुरू कर दी। पीड़ित ने बताया कि युवती ने फ्लैट और रुपए की मांग पूरी न होने पर फोटो वायरल करके उसे बदनाम करने और रेप के झूठे केस में फंसाकर जेल भिजवाने की धमकी दे रही थी। इसकी वजह से वो काफी ज्यादा डर गई और उसने पचास-पचास हजार रुपए किस्त के तौर पर देने शुरू कर दी। इसके बाद पुलिस की शिकायत उन्होंने दर्ज करवाई। थाने में आरोपी के खिलाफ जबरन वसूली करने की धाराओं के तहत रिपोर्ट दर्ज करके मामले की जांच शुरू कर दी गई। क्राइम ब्रांच की टीम को मामले की जिम्मेदारी सौंप दी गई, जिसके बाद जब आरोपी पैसे लेने पीड़ित के पास पहुंची तो क्राइम ब्रांच ने उसे मौके पर ही पकड़ लिया और ब्लैकमेल से मिले 50,000 रुपए को भी अपनी हिरासत में ले लिया।
पुलिस पूछताछ में महिला ने बताया कि सरकारी कर्मचारी को ब्लैकमेल करके जल्दी पैसे कमाना चाहती थी, इसलिए उसने आपत्तिजनक फोटो खिंचवाए और वायरल करने की धमकी देकर उससे पैसे लेने चाहिए। पुलिस जांच के दौरान महिला के कब्जे से वारदात में उपयोग किए गए मोबाइल को भी बरामद किया गया, जिसमें वो सभी आपत्तिजनक तस्वीरें रखती थी, जिससे वो पीड़ित को बदनाम करने की धमकियां दिया करती थी।
तो देखा आपने कैसे एक सरकारी कर्मचारी को उसके ही घर में काम करने वाली ने हनीट्रैप में फंसा लिया। अपने से छोटे उम्र से दोस्ती करना इतना भारी पड़ा कि ना ही सिर्फ पैसे गए बल्कि इज्जत पर भी बात बनाई। ना ही सिर्फ ऐसा एक व्यक्ति के साथ बल्कि ऐसा कईयों के साथ हो चुका है। कई सारी हसीनाएं जो होती हैं वो सेना के जवानों को भी हनीट्रैप का शिकार बनाती हैं और वो शिकार इसलिए बनाती हैं कि खुफिया जानकारी उन्हें उनसे मिल सके। कई सारी ऐसी खबरें आई हैं जब सेना के जवान हनीट्रैप का शिकार होते हैं और देश की कुछ खुफिया बातें उन सभी को बता देते हैं, जो कि वो हमारे दुश्मन देश को जाकर उसका इंफॉर्मेशन देती हैं और वो हमारे हमारे खिलाफ ही इस्तेमाल करते हैं। और ये और कई सारी हसीनाएं इसे पैसा कमाने का ज़रिया भी मानती हैं, जैसा कि इस केस से हमें मालूम चला है कि ये जो आरोपी युवती थी उसे बस और बस उससे पैसे वसूलने थी और उसकी लालच इतनी बढ़ गई कि अब उसे फ्लैट और एक करोड़ रुपए भी अपने नाम करवाने थे। जब पानी सिर से ऊपर चढ़ा तब जाकर के जो पीड़ित व्यक्ति था उन्होंने पुलिस में कंप्लेन फाइल करवाई और जाकर युवती अरेस्ट हुई। ऐसा सिर्फ एक मामला नहीं बल्कि कई ऐसे मामले हैं जहां पर आरोपी युवक ऐसे हनीट्रैप का शिकार होते आए। ऐसे तमाम खबरों को जानने के लिए और देखने के लिए बने रहिए इंडिया न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।